दमा के बारे में यह कहावत है कि दमा दम निकलने के साथ ही जाता है लेकिन यदि हम इसे आयरविद की दरस्टी से देखे तो यह कहावत पूरी तरह से गलत साबित होती है क्योंकि आयरविद में इतनी शक्ती है जो किसी भी जान लेवा रोग को जड़ से खत्म करने की ताकत रखता है शर्त बस इतनी है कि इसका उप्योग हमें सही तरीके से करना चाहिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मिजवेरागी हेल्थ एंड ब्यूटी चैनल पर मैं हूँ शालू और आज की इस वीडियो में में लेकर आई हूँ आपके लिए दिव विश्वासारी गो पूटियों के बारे में दिव विश्वासारी गोल्ड केपसुल में आयरुवेदिक घटक हैं त्रिकटु चोण स्वासारी रस सीतो पलादी चोण अभ्रग भस्म स्वर्ण बसंत मालती मोती पिस्टी गोदंती भस्म इन सभी आयरुवेदिक जड़ी पूटियों को मिला कर दिव विश्वासारी गोल्ड केपसुल को तयार किया गया है अब हम चान लेते हैं दिव विश्वासारी गोल्ड के फाइदों के बारे में दिव विश्वासारी गोल्ड केपसुल अस्तमा जिसे ज़्यादा तर लोग दमा के नाम से जानते हैं इसके साथ ही सास लेने में क स्टेरोइड है जो की आक्सिजन लेवल को तुरंत बढ़ाने का काम करता है दमा एक ऐसा रोग है जिसका इलाज यह दिस समय रहते नहीं किया जाए तो रोगी की हालत इतनी कमजोर हो जाती है कि कोई काम करना तो बहुत दूर की बात उसे ठीक से चला फिरा भी नहीं जाता है यह सब इसलिए ही होता है क्योंकि दमा रोग होने के कारण सास बहुत जादा फूलने लगती है इसलिए रोगी कोई भी काम को करने में असमर्थ महसूस करता है और खुद को बहुत जादा कमजोर महसूस करता है यदि आप दमा रोग से लंबे समय से पीडित है तो ऐसे में भी आप देविश्वासारी गोल्ड का सेवन कर सकते हैं साथ ही योग और प्राणायम जरूर करें जिससे कि आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिल सके देविश्वासारी गोल्ड कैपसुल वैसे तो दो पैकेजिंग में आते हैं इनके कीमत थोड़ी से ज़रूर है लेकिन इसमें जो आइरवेदिक जड़ी बूटिया हैं वो बहुत ज़ाधा महँगी है जैसे कि स्वर्ण भस्म, मौते पिस्टी इनके कीमत बहुत ज़ादा होती है और यह बहुत ज़ादा असरदायक भी होती है इसलिए हो सकता है आपको इसकी कीमत थोड़ी सी जादा लगे दिव श्वासारी गोल्ड के छोटे पैकेजिंग की कीमत है 400 रुपे जिसमें 10-10 कैपसुल की दो स्टिप्स आती है आप इसका सेवन भी कर सकते हैं दिव श्वासारी गोल्ड के दो कैपसुल का सेवन आप दिन में भोजन के बाद गुनगुने पानी के साथ कर सकते हैं दिव श्वासारी गोल्ड कैपसुल पतंजली रिसर्च इंस्टिटुट द्वारा सर्टिफाइड है इनका किसी भी तरह का कोई भी साइट इफेक्ट नहीं है श्वासन से संबंधित रोग या अन्य किसी बिमारी होने का सबसे बड़ा कारण है लोग इम्म्यूनिटी यानि कि आपकी रोग प्रती रोदक्षमता जितनी जादा कमजोर होगी आपको बिमारिया उतनी ही जादा घेरेगी इसलिए आप इस बात का भी ध्यान रखे हमेशा अपनी इम्म्यूनिटी को बूस्ट रखे और अपनी रोग प्रती रोदक्षमता को बढ़ा कर रखे अपनी दिन चर्या में थोड़ा सा परिवर्तन लाकर खाने पीने का पूरा ध्यान रखे योग करे प्राणायम करे जिससे की आपकी इम्म्यूनिटी है वो बूस्ट हो सके और आपको ऐसी कोई भी बिमारिया ना घेरे दिव विश्वासारी गोल्ड केपसुल के बारे में यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करे ताकि यह जानकारी आपके साथ सभी को मिल सके इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को जरूर प्रेस करे ताकि आपको आने वाली सेहत से जुड़ी ऐसी ही जानकरी हमेशा और सबसे पहले मिल सके धन्यवाद